नमस्कार दोस्तों, gry 2 India YouTube channel में आपका स्वागत है। यह है फ्यूचर लर्निंग प्लेटफॉर्म। तो दोस्तों आज के इस सेशन में हम होम टैब में टॉपिक फॉन्ट से रिलेटेड जो है वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा। तो अभी तक हमने फॉन्ट ग्रुप के बारे में काफ़ी हद तक जैसे बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन वगैरह ये सारे टूल्स हमने यूज कर लिया लगभग। ओके, ये सभी हमने टूल्स यूज कर लिए। तो आज हम यहाँ पे आगे कंटिन्यू करने वाले हैं। तो देखिए आज हम यहाँ पे इसी से आगे कंटिन्यू करेंगे। देखिए क्या करते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे सबस्क्रिप्ट सुपरस्क्रिप्ट हो चुका है। अब हम फॉन्ट ग्रुप में आज हम जो एक्स्ट्रा जो ऑप्शन जो रहते हैं, क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं, तो यहाँ पे ये जो साइन है यहाँ पे इस एरो पे क्लिक करने पे तो आपको एक फॉन्ट डायलॉग बॉक्स ओपन होगा। ये एक फॉन्ट का डायलॉग बॉक्स है। ध्यान से इस फॉन्ट के डायलॉग बॉक्स को देख लीजिए, ध्यान से देखें इसको। तो जैसे देखिए अभी यहाँ पे इसको समझते हैं। सबसे पहले ये है यहाँ पे फॉन्ट का, यदि लैंग्वेज चेंज करनी हो तो यहाँ से करनी है, लेकिन यहाँ पे आपको एग्जाम में जो पूछा जाता है फॉन्ट के बारे में, तो एक्चुअल में यहाँ से जो क्वेश्चन आता है अपना ध्यान रखना है। यहाँ थोड़ा एक मिनट एडजस्ट कर लेते हैं इसको। चलो अब देखिए अभी यहाँ पे इसको हम लॉक कर देते हैं। देखिए अभी यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है एक तो फॉन्ट का, ये एक कलर का विंडो है जो फॉन्ट कलर यहाँ से चेंज किया जाता है। लेकिन यहाँ पे इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो यहाँ से ये है अंडरलाइन स्टाइल के बारे में। यदि बोले कि केवल शब्दों पे अंडरलाइन लगानी, क्वेश्चन में क्या बोले, यदि केवल शब्दों पे अंडरलाइन लगानी है तो आपको वर्ड ओनली यूज करना है। ओके दोस्तों, देखिए ये कंपटीशन एग्जाम में efficiency class के लिए वेरी इंपॉर्टेंट क्लास रह रही है। ओके, तो देखिए वर्ड ओनली का मतलब है केवल शब्दों पर अंडरलाइन लगानी है। उसके बाद जो अंडरलाइन के ये फीचर्स दे रखे हैं वो सभी आपको याद रखना है कि भाई पतली वाली कौन सी होती है, मोटी कौन सी है, डबल कौन सा, सिंगल कौन सा। ये जब यहाँ पे फॉन्ट अंडरलाइन की स्टाइल के अंदर शब्दों पे अंडरलाइन बोले तो अंडरलाइन का यदि कलर भी बोले तो यहाँ से अंडरलाइन का कलर लेना आपको। ओके दोस्तों, फिर आता है नेक्स्ट अपना यहाँ पे क्वेश्चन जो पूछा जाता है वो इफेक्ट के बारे में कि फॉन्ट इफेक्ट, कि फॉन्ट इफेक्ट कौन कौन से होते हैं वो आपको ध्यान रखना है। जैसे स्ट्राइक थ्रू एक फॉन्ट इफेक्ट कहलाता है, डबल स्ट्राइक थ्रू ये भी फॉन्ट इफेक्ट है, सुपर स्क्रिप्ट ये भी फॉन्ट इफेक्ट है और सब स्क्रिप्ट फॉन्ट इफेक्ट। जो सब और सुपर ये तो हमको बाहर से ही ऑप्शन यूज करना है, स्ट्राइक थ्रू बाहर मिल जाएगा, लेकिन डबल स्ट्राइक थ्रू के लिए आपको डायलॉग बॉक्स ओपन करना पड़ेगा। फिर रही बात अपने स्मॉल कैप्स, ऑल कैप्स और हिडन, यहाँ पे ये फीचर्स भी यूज करने होते हैं, जैसे स्मॉल कैप यूज करना हो या ऑल कैप्स या फिर हिडन कैप्स। फिर यहाँ पे हम चले तो यहाँ पे देखें, ध्यान से देखें इसको। देखिए अभी यहाँ पे कुछ क्वेश्चन इस तरीके से आपको ध्यान रखना है। मैं थोड़ा यहाँ पे बड़ा कर देता हूँ। देखिए कुछ क्वेश्चन इस तरीके से पूछे जाते हैं, ध्यान रखना आपको फॉन्ट इफेक्ट के बारे में। फॉन्ट इफेक्ट कौन कौन से होते हैं, देखिए फॉन्ट स्टाइल और फॉन्ट इफेक्ट दोनों में डिफरेंस है। फॉन्ट स्टाइल के अंदर बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन और रेगुलर आता है। और फॉन्ट इफेक्ट की बात करें तो फॉन्ट इफेक्ट में जो है स्ट्राइक थ्रू भी आता है, ध्यान रखना स्ट्राइक स्ट्राइक थ्रो वाला इफेक्ट भी आता है, डबल स्ट्राइक थ्रो वाला भी आता है। आ, और रही बात आगे नेक्स्ट देखें, सब स्क्रिप्ट भी आता है और सुपर स्क्रिप्ट भी आता है। फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं स्मॉल कैप आता है और एक ऑल कैप आता है और एक ऑल कैप, ये सभी ध्यान रखना है आपको। और एक हिडन फीचर्स आता है, इतना तो आपको पता चल गया होगा। लेकिन ये यहाँ पे जो अभी मैं लिख रहा हूँ एम्बोज, इंग्रेव, शैडो, तो ये एम्बोज, इंग्रेव, शैडो ये भी है ना आपको कहाँ पे मिलेंगे, इस फॉन्ट वाले डायलॉग बॉक्स में मिलेंगे। तीन इफेक्ट ये भी ध्यान रखना है, एम्बोज वाला, इंग्रेव वाला और शैडो वाला, ठीक है। तो ये भी यहाँ पे जो इफेक्ट है आपको फॉन्ट में मिलेंगे। तो यहाँ पे ये जो इफेक्ट है इसके अंदर मिलेगा, यदि यहाँ से क्वेश्चन पूछेगा तो यहाँ पे मिलेंगे आपको, यदि नहीं होते हैं तो आपको एक्स्ट्रा जो क्वेश्चन आएगा वो यहाँ से इस टैब के थ्रू आएगा, जिसमें आपको क्या क्या ध्यान रखना। देखिए यहाँ पे तो चार ऑप्शन हो गए, सॉरी एक और रह गए आउटलाइन। आउटलाइन यदि इसमें से यदि पूछे तो ये तो आराम से आपको यहाँ से देना है। इसके अलावा इसके अलावा क्वेश्चन जो बन जाता है वो फिर यहाँ से बनता है, जो आउटलाइन, शैडो, रिफ्लेक्शन, ग्लो, यहाँ पे ये चार ऑप्शन ध्यान रखना है। आउटलाइन इफेक्ट बोले तो यहाँ से आउटलाइन इफेक्ट लगेगा, शैडो इफेक्ट बोले तो शैडो में यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट ध्यान रखना है, थ्री ऑप्शन मिलेंगे। सबसे पहला यहाँ से आउटर वाला ऑप्शन ध्यान रखना है, एक तो आउटर का ऑप्शन मिलेगा, एक इनर मिलेगा और एक परस्पेक्टिव वाला ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे चार तीन ऑप्शन यहाँ पे शैडो के अंदर मिलेंगे। इसी तरीके से देखें रिफ्लेक्स के अंदर, एग्जाम में रिफ्लेक्शन का हो तो यहाँ से, यदि आपको ग्लो के बारे में पूछे तो वो इफेक्ट यहाँ है, और ये शैडो के बारे में पूछे तो यहाँ से। तो यहाँ पे चार इफेक्ट आपको ये दिखेंगे, यदि एम्बोज, इंग्रेव, शैडो, आउटलाइन हो तो वो अंदर से लेना ही है। ओके चलें डन। तो देखिए अब यहाँ पे आगे चलते हैं। आगे जो क्वेश्चन अपना जो होता है वो होता है यहाँ पे एडवांस का अंदर। एडवांस फीचर्स वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान रखें। एडवांस फीचर्स, एडवांस फीचर्स में आपको यहाँ पे देखिए स्क्रीन पे दिख रहा होगा, सबसे पहले सबसे पहले यहाँ पे स्क्रीन पे जो दिख रहा है वो है यहाँ पे स्केल। स्केल का मतलब आपको जो आपके टेक्स्ट लिखा हुआ है वो कितना नज़दीक लेके आना है और कितना फैलाना है, तो वो स्केलिंग कहलाती है। जैसे hundred percent, two hundred, one fifty, two fifty, जितना जो बोले वो यहाँ से आपको परसेंटेज लेना है। पहला क्वेश्चन तो ये, जब बोले तभी आपको यहाँ पे स्केलिंग लेना है। जैसे 150 बोला तो यहाँ पे टाइप करके ओके कर देना है, कुछ एंटर वगैरह नहीं देना है, सीधा ही ओके कर देना है। फिर यहाँ से ही क्वेश्चन जो पूछा जाता है वो आता है स्पेस का। तो लेकिन तीन ऑप्शन यहाँ पे कौन से बनते हैं वो ध्यान रखना है। एक आता है करेक्टर स्पेसिंग, जो स्केल होता है उसके अंदर, एक करेक्टर स्पेसिंग में स्पेसिंग होती है, एक करेक्टर स्पेसिंग में पोजीशन होती है। तो आपको पूछे करेक्टर के बारे में ही, तो यहाँ से आपको ध्यान रखना है कि करेक्टर स्पेसिंग स्केल 150 करे तो वो यहाँ पे आपको 150 टाइप करना है और ओके कर देना है देन सीधा ही। यदि आपको पूछे स्पेस, अभी यहाँ पे करेक्टर स्पेसिंग जो होती है दो टाइप की, जो है एक नॉर्मल ध्यान रखना जो बाय डिफ़ॉल्ट रहता है। तो क्वेश्चन पूछेगा करेक्टर स्पेसिंग एक्सपेंडेड करे 1.5, 2.5 जितना बोले उतना। यदि कुछ नहीं कहा जाता है तो एक्सपेंड करके यहाँ कुछ नहीं बोला सीधा ही ओके करना है। यदि एक्सपेंडेड में यदि 2.0 बोला तो यहाँ 2.0 यहाँ पे टाइप करना है, एंटर नहीं देना है, टाइप करके ओके कर देना है। यदि आपको यहाँ पे कंसनट्रेट वाला ऑप्शन बोला, जो बोले उतना लिखना है वरना नहीं लिखना है। ओके, ये पॉइंट नोट रखना। फिर चलते हैं नेक्स्ट, यहाँ पे आती है पोजीशन। जो दो टाइप की पोजीशन होती है, एक राइज और एक लोअर। राइज का मतलब कोई भी टेक्स्ट ऊपर उठा हुआ दिखेगा और लोअर का मतलब कोई भी टेक्स्ट नीचे की ओर दिखेगा। जितना बोले उतना लेना है, यदि कुछ नहीं बोला तो आपको कुछ नहीं लेना है, सीधा ही क्लिक करके ओके कर देना है। ओके, तो ये थे अपने फीचर्स जो अपने एडवांस और फॉन्ट ग्रुप के। और ये आज अपने फॉन्ट ग्रुप कंप्लीट हो चुके दोस्तों। अभी मैं रेगुलर धीरे धीरे जो भी मेरे को टाइम मिल रहा है मैं क्लास आपके लिए अपलोड करता रहूँगा। इसके बाद पैराग्राफ है, एडिटिंग है, सारे फीचर्स कंप्लीट यूज़ करेंगे जो एग्जाम में आते हैं। ओके, चलो अब नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं इसका प्रैक्टिकल थोड़ा कैसे। देखिए अभी यहाँ पे सबसे बो, पहले बोला हमने जैसे ये स्ट्राइक, तो चलो हम ये लेते हैं, जैसे होम वर्ड को सेलेक्ट कीजिए और यहाँ पे इसकी स्केलिंग जो है 150 करनी है। तो उसने स्केलिंग बोला तो यहाँ से सबसे पहले यहाँ फॉन्ट डायलॉग बॉक्स ओपन करना है, एडवांस में जाना है और यहाँ पे स्केलिंग कितना बोला 150 अंदर है इसलिए 150 किया और ओके कर दिया। बस ये हो गया स्केलिंग। देखिए थोड़ा चौड़ाई में हो गया। इसी के अंदर एक और क्वेश्चन हम बनाते हैं। यदि आपको बोला केवल शब्दों पे अंडरलाइन करनी है, जैसे कोई भी पैराग्राफ बोला फर्स्ट सेकंड थर्ड जो भी पैराग्राफ है उसको सेलेक्ट करें, तो फॉन्ट डायलॉग बॉक्स ओपन किया, शब्दों पे अंडरलाइन के लिए बोला फॉन्ट में गए वर्ड ओनली और उनका अंडरलाइन का कलर रेड होना चाहिए, रेड पे क्लिक करके ओके कर दो। सिर्फ केवल शब्दों पे अंडरलाइन रेड कलर में लगेगा। ये इस तरीके से क्वेश्चन सॉल्व करना है। ओके, पॉइंट ध्यान रखें, वेरी इंपॉर्टेंट है ये सारे। फिर जानते हैं आगे नेक्स्ट। अभी यहाँ पे वापस हम यहाँ पे एक फॉन्ट वाला वर्ड सेलेक्ट किया और फॉन्ट डायलॉग बॉक्स में गए। अगला जो क्वेश्चन है एडवांस के अंदर स्पेसिंग, जिसमें सबसे पहले यूज करेंगे एक्सपेंडेड। उसने बोला प्रथम पैराग्राफ या प्रथम पैराग्राफ का तीसरा शब्द एक्सपेंड करे, सिर्फ ओनली फॉर एक्सपेंड बोला तो इस पर क्लिक करके ओके करना है, देन अदर कुछ नहीं। यदि आपको इसी में वो क्वेश्चन चेंज करेगा, यदि बोलेगा एक्सपेंडेड 3.0 करे तो एक्सपेंड वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पॉइंट वन की जगह थ्री लिख के सेलेक्ट करके ओके कर देना और कुछ नहीं करना। तो देखिए थोड़ा वर्ड जो है ये फैल चुका है करेक्टर अलग अलग। फिर इसी के अंदर हम जैसे मान लो ग्रुप का क्वेश्चन ले लेते हैं, ग्रुप को सेलेक्ट, वापस यहाँ पे सेकंड ऑप्शन जो है कंसंट्रेट वाला लेंगे और यहाँ पे जितना बोला उतना, यदि नहीं बोला तो कुछ नहीं। उसने बोला फोर पॉइंट करना है, फोर पॉइंट किया ओके, तो ये देखिए बहुत पास में आ गया जिससे वर्ड दिखाई नहीं दे रहे। एक का मतलब होता है फैलाना, दूसरे का मतलब होता है यहाँ पे पास में लेके आ जाना।
अब यहाँ पे आता है पोजीशन के बारे में बात करते हैं। जो करेक्टर स्पेसिंग की जो पोजीशन होती है दो होती है, राइज एंड लोअर। कौन कौन सी? राइज एंड लोअर, ये दोनों ध्यान रखनी। तो राइज की बात करें दोस्तों तो राइज जैसे मान लो यहाँ पे प्रथम पैराग्राफ का ये तीसरा सब चौथा सब जो भी बोला उसको सेलेक्ट करना है, राइज फोर पॉइंट करना है, ऐसा बोला। तो आपको फॉन्ट वाले ग्रुप में गए, एडवांस में गए, राइज बोला, राइज लिया, कितना पॉइंट थ्री की जगह फोर बोला तो फोर लिखा, ओके। यदि कुछ नहीं बोलता तो कुछ नहीं। तो देखिए ये वर्ड ऊपर उठ ऊपर उठ चुका है जो अपने सब स्क्रिप्ट और सुपर स्क्रिप्ट की तरह, ओके। फिर आता नेक्स्ट, यदि लोअर का बोलेगा तो यहाँ पे फुटर को सेलेक्ट किया मैंने, यहाँ पे वही फॉन्ट डायलॉग बॉक्स, यहाँ पोजीशन लोअर बोला, कितना बोला, सिक्स पॉइंट बोला, सिक्स लिया, ओके कर दिया, तो ये सिक्स नीचे चला गया, ओके। तो ये राइज और लोअर हो गया, ओके दोस्तों। तो ये था अपना फॉन्ट ग्रुप से रिलेटेड वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक। यदि आपको ये क्लास अच्छी लगी हो तो दोस्तों को ज़रूर शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। तो आज अपना फॉन्ट ग्रुप कंप्लीट हो चुका है। इससे पहले अपने जो क्लास आपने नहीं देखी है तो वो ज़रूर देखें, प्लेलिस्ट मिल जाएगा। और यदि प्लेलिस्ट नहीं मिले तो वीडियो को ज़रूर देखें। यहाँ पे एंड में आपको मैं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका वीडियो लिंक आपको प्रोवाइड कर दूंगा, जो भी पिछली क्लास हुई है। अभी फॉन्ट ग्रुप खत्म, आगे नेक्स्ट क्लास जो है अपने पैराग्राफ से रिलेटेड रहने वाली है, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में जल्दी। Thank you.